फिल्मी किस्से बाय राकेश में आपका स्वागत है। आज 1970 की top 10 hindi फिल्मों की बात करेंगे। 11 से 20 नंबर पर रही फिल्मों का एपिसोड आप आई बटन में लिंक क्लिक करके देख सकते हैं। शुरू करते हैं top 10। दसवें नंबर पर थी तुम हसी मैं जवां, dharmendra, hema malini, Pran, Rajendra Nath, Helen. Story, screenplay Sachin Bhowmik, dialogues Anand Romani, गीतकार राजेंद्र कृष्ण, हसरत जयपुरी, इंदीवर, संगीतकार शंकर जयकिशन, निर्माता निर्देशक भप्पी सोनी। भारतीय सिनेमा की सबसे खूबसूरत जोड़ी dharmendra और hema malini की साइन की हुई ये सबसे पहली फिल्म थी, पर रिलीज पहले शराफत हुई थी, उसकी बात आगे करेंगे। तुम हसी मैं जवां एंटरटेनिंग फिल्म थी। dharmendra के चेहरे पर किशोर कुमार की आवाज़ इस फिल्म के गाने में पहली बार नजर आई। गाना था मुन्ने की अम्मा ये तो बता। बाकी पॉपुलर गाने थे, दो रफ़ी साहब सोलो थे, दिल अच्छा है अच्छी है सूरत, चेहरा तेरा अल्लाह अल्लाह, कामदेव जैसी तेरी सूरतिया, सुमन कल्याणपुर ने गाया, आपको पहले भी कहीं देखा है, रफ़ी आशा डुएट, छींक मेरी जान आशा भोसले ने गाया, पर्दे पर हेलन। फिल्म का बजट 70 लाख के करीब था, नेट कलेक्शन एक करोड़ पैंतालीस लाख, फिल्म हिट थी। नौवें नंबर पर थी सफ़र, rajesh khanna, शर्मिला टैगोर, फिरोज खान, अशोक कुमार। आशुतोष मुखर्जी का बंगाली नॉवल था चला चल। निर्देशक असित सेन ने 1956 में उस पर आधारित बंगाली फिल्म बनाई थी उसी टाइटल से, जो असित सेन की एज डायरेक्टर पहली बंगाली फिल्म थी। सफ़र उसी फिल्म की रीमेक थी। स्क्रीन प्ले और डायरेक्शन असित सेन, डायलॉग्स लिखे थे इंद्र राज आनंद ने, गीतकार इंदिवर, संगीतकार कल्याण जी आनंद जी। फिल्म के निर्माता थे मुशीर आलम और मोहम्मद रियाज, यानी मुशीर रियाज। मुशीर रियाज ने एज प्रोड्यूसर पहली फिल्म शुरू की थी बैराग, जो डिले हो गई थी। सफ़र मुशीर रियाज की दूसरी फिल्म थी, पर पहली रिलीज थी। आराधना के बाद rajesh khanna और शर्मिला टैगोर के साथ में ये दूसरी फिल्म थी। फिल्म की कहानी बहुत अच्छी थी और सब कलाकारों का काम बहुत ही अच्छा था। फिरोज खान ऐसे कलाकार थे कि जब से उन्होंने बड़ी फिल्मों में सपोर्टिंग रोल करना शुरू किया था, वो हर हीरो पर छा जाते थे। उनकी पर्सनैलिटी और अंदाज कितना शानदार और डोमिनेटिंग था, यह आप सब जानते हैं। सफ़र में उनके काम की तारीफ होने लगी तो ये बात rajesh khanna को पसंद नहीं आ रही थी। ये रेयर फिल्म है जिसमें दोनों हीरो मर जाते हैं, rajesh khanna भी और फिरोज खान भी। सफ़र के लिए डायरेक्टर असित सेन को बेस्ट डायरेक्टर फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। फिल्म के सारे गाने हिट थे। जिंदगी का सफ़र है ये कैसा सफ़र, ये गाना कल्याण जी आनंद जी के तीसरे भाई बाबला ने कंपोज किया था। जीवन से भरी तेरी आंखें, ये भी किशोर कुमार के खास गानों में शामिल है। जो तुमको हो पसंद वही बात कहेंगे, मुकेश जी ने गाया। हम थे जिनके सहारे, लता जी ने गाया।
नदिया चले चले रे धारा मन्ना डे ने गाया। फिल्म में कोई डुएट सॉन्ग नहीं था। फिल्म का बजट 75 लाख के करीब, नेट कलेक्शन एक करोड़ पचास लाख, फिल्म हिट थी। आठवें नंबर पर थी हम जोली, जितेंद्र, लीना चंदावरकर, प्राण, महमूद ट्रिपल रोल में, अरुणा ईरानी, शशिकला। लेखक थे पंडित मुखराम शर्मा, गीतकार आनंद बख्शी, संगीतकार लक्ष्मीकांत प्यारेलाल, निर्माता प्रसन्न कपूर, निर्देशक रामन्ना। हमजोली निर्देशक रामन्ना की 1964 की तमिल फिल्म की रीमेक थी। महमूद के अनुसार उनके एक दोस्त फिल्म निर्माता बनना चाहते थे और महमूद ने उनकी मदद की। तिरुपति फिल्म्स बैनर शुरू किया। फिल्म की स्टार कास्ट और डायरेक्टर सब लोग साइन करके दिए। फिल्म का नाम रखा गया हमजोली, पर वो प्रोड्यूसर की मौत हो गई। महमूद अपने किसी पुराने प्रोड्यूसर को ये फिल्म बेचना चाहते थे, पर जितेंद्र ने फिल्म खरीद ली। अपने पिता और भाई प्रसन्न कपूर को इन्वॉल्व कर लिया। प्रसन्न कपूर ऑफिशियल प्रोड्यूसर बन गए। फिल्म खरीदकर जितेंद्र को लगा कि उनका रोल बहुत कम है, महमूद का रोल बहुत ज़्यादा है। स्क्रिप्ट में कुछ चेंजेस करके जितेंद्र ने अपना रोल बढ़ाया। महमूद ने पृथ्वीराज कपूर, राज कपूर और रणधीर कपूर के स्टाइल में तीनों किरदार निभाए थे। कपूर्स की फिल्म कल आज और कल तब अंडर प्रोडक्शन थी। बाद में महमूद ने कहा था कि राज कपूर साहब ने मेरे काम की बहुत तारीफ की थी। जितेंद्र को इस फिल्म से बहुत फायदा हुआ था। उन दिनों जितेंद्र और mumtaz की गहरी दोस्ती थी, जो खिलौना के सेट पर शुरू हुई थी। इसलिए जितेंद्र ने mumtaz को हमजोली के एक गाने में परफॉर्म करने के लिए कहा था। गाना था टिक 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 मेरा दिल बोले, लता रफ़ी डुएट। बाकी पॉपुलर गाने थे ये कैसा आया ज़माना, महमूद, मुकेश और किशोर कुमार ने गाया। ढल गया दिन हो गई शाम, रफ़ी आशा डुएट। हाय रे हाय नींद नहीं आए, रफ़ी लता डुएट। फिल्म का बजट 75 लाख के करीब था, नेट कलेक्शन एक करोड़ पचपन लाख, फिल्म हिट थी। सातवें नंबर पर थी Sharafat, dharmendra, hema malini, Ashok Kumar, story Mahesh Kaul, screenplay Nabendu Ghosh, dialogues Krishan Chandra, गीतकार आनंद बख्शी, संगीतकार लक्ष्मीकांत प्यारेलाल, निर्माता मदन मोहला, निर्देशक असित सेन। dharmendra और हेमा की जोड़ी को पर्दे पर पहली बार इस फिल्म में देखा गया था। ये इस जोड़ी की पहली रिलीज थी। धर्म हेमा की ऑन स्क्रीन केमिस्ट्री बहुत ही अच्छी थी। यहीं से अंदाजा हो गया था कि यह जोड़ी आगे चल के पर्दे पर छाने वाली थी। फिल्म की कहानी अच्छी थी, सब कलाकारों का काम बहुत अच्छा था। dharmendra हेमा की खूबसूरती के बारे में कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं, उन दोनों का काम भी बहुत अच्छा था। इस जोड़ी की बहुत कम फिल्में ऐसी हैं जिसमें दोनों ने बहुत सहज होकर साधारण से किरदार निभाए हैं। ये फिल्म उनमें से एक है। हेमा बहुत इनोसेंट नजर आई। उनका डायलॉग बोलने का अंदाज बहुत नॉर्मल था और बहुत प्यारा था। बाद की फिल्मों में ये मासूमियत नजर नहीं आती। फिल्म का एक ही गाना ज्यादा हिट हुआ, शराफत छोड़ दी मैंने, लता जी ने गाया। फिल्म का बजट 80 लाख के करीब था, नेट कलेक्शन एक करोड़ साठ लाख, फिल्म हिट थी। छठे नंबर पर थी खिलौना।
इस फिल्म के बारे में स्पेशल एपिसोड आप देख चुके होंगे। आई बटन में उसका लिंक है, आप वहां से क्लिक करके भी देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। पांचवें नंबर पर थी जीवन मृत्यु। dharmendra, Rakhi, Ajit, Ramesh Deo, Kanhaiyalal, Krishna Dhawan, story doctor Vishwanath Rai, screenplay dialogues Govind Moonis, गीतकार आनंद बख्शी, संगीतकार लक्ष्मीकांत प्यारेलाल, निर्माता ताराचंद बड़जातिया, निर्देशक सत्यन बोस। राखी की ये पहली फिल्म थी। राखी को इत्तेफाक में नंदा वाला रोल मिल रहा था, पर राखी राजश्री के साथ कॉन्ट्रैक्ट में थी, इसलिए इत्तेफाक में काम नहीं कर पाई। फ्रेंच ऑथर अलेक्जेंडर ड्यूमस का 1844 का नॉवल था the count of Monte Cristo. उससे इंस्पायर्ड एक बंगाली फिल्म जीवन मृत्यु 1967 में बनी थी। उत्तम कुमार उसके हीरो थे। 1970 की hindi में बनी जीवन मृत्यु उसी की रीमेक थी। फिल्म बहुत ही अच्छी थी। ये वो दौर था जब dharmendra नॉर्मल मसाला फिल्मों के साथ साथ इन रूटीन फिल्मों से अलग बेहतरीन फिल्मों में काम कर रहे थे। dharmendra का काम बहुत अच्छा था। सहज किरदारों में आधे से ज़्यादा काम उनका अपीयरेंस ही कर देता था। अजीत, कन्हैयालाल, रमेश देव, कृष्ण धवन, राजेंद्र नाथ, बाकी सबका काम बहुत अच्छा था। विपिन गुप्ता की पर्सनैलिटी में जो अथॉरिटी थी वो ऐसे किरदारों को सूट करती थी। राखी बहुत अच्छी लगी। बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत अच्छा था। फिल्म में दो ही गाने हैं, एक गाना दो बार है, सदाबहार गाना है, झिलमिल सितारों का आंगन होगा। लता रफ़ी डुएट है, एक बार लता सोलो है। 1948 की फिल्म थी चुनरिया, म्यूजिक था हंसराज बहल का। उस फिल्म का लता जी का गाया एक गाना था, दिले नाशाद को जीने की हसरत हो गई तुमसे। उसी धुन से इंस्पायर होकर लक्ष्मी प्यारे ने जीवन मृत्यु का बहुत ही शानदार गाना बनाया, जमाने में अजी ऐसे कई नादान होते हैं। बहुत ही कमाल का फिल्मांकन है। जेब रहमान ने बहुत अच्छी अदाकारी की है। फिल्म का बजट एक करोड़ के करीब था, नेट कलेक्शन दो करोड़, फिल्म हिट थी। चौथे नंबर पर थी purab aur paschim। इस फिल्म के बारे में एक खास एपिसोड जल्द ही आएगा। एक एपिसोड ऑलरेडी बना हुआ है, आप आई बटन में लिंक क्लिक करके देख सकते हैं। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तीसरे नंबर पर थी आन मिलो सजना, rajesh khanna, asha parekh, Vinod Khanna, Rajendra Nath, Nirupa Roy. Story screenplay Sachin Bhowmik, dialogues Ehsan Rizvi, गीतकार आनंद बख्शी, संगीतकार लक्ष्मीकांत प्यारेलाल, निर्माता जगदीश कुमार, निर्देशक मुकुल दत्त। जे ओम प्रकाश फिल्म के प्रेजेंटर थे। विनोद खन्ना इस फिल्म में विलेन थे। करियर के शुरू में कई फिल्मों में उन्होंने नेगेटिव रोल किया है। फिल्म नॉर्मल थी, पर फिल्म को सफल बनाने में rajesh khanna का उस दौर का स्टारडम और लक्ष्मी प्यारे का संगीत काम आया। ये किस्सा बहुत फेमस है कि जब गाना बनाते समय कुछ दिमाग में नहीं आ रहा था तो गीतकार आनंद बख्शी ने कहा था, आज कुछ बन नहीं रहा, अच्छा तो हम चलते हैं।
लक्ष्मीकांत ने कहा, फिर कब मिलोगे? बस इतने से ही गाने का मुखड़ा दिमाग में आ गया। गाना लता मंगेशकर और किशोर कुमार ने गाया था। asha parekh ने बताया था कि सनसेट के समय गाने में शॉट लेना था, पर माहौल इतना हेक्टिक हो रहा था कि rajesh khanna और मैं एक दूजे की लाइन गाने लगे थे। फिल्म के बाकी सुपरहिट गाने थे अब आन मिलो सजना, लता रफ़ी डुएट, कोई नजराना लेकर आया हूं मैं दीवाना तेरे लिए, रफ़ी साहब ने गाया। तेरे कारण मेरे साजन, लता जी ने गाया। जवानी ओ दीवानी तो जिंदाबाद, किशोर दा ने गाया। पलट मेरी जान तेरे कुर्बान, आशा जी ने गाया। बजट एक करोड़ दस लाख के करीब, नेट कलेक्शन दो करोड़ पचास लाख, फिल्म सुपरहिट थी। दूसरे नंबर पर थी सच्चा झूठा, rajesh khanna double role, mumtaz, Vinod Khanna, Naaz, Faryal. Story J M Desai यानी जीवन प्रभा, मनमोहन देसाई की पत्नी। डायलॉग्स प्रयागराज। प्रयागराज ने फिल्म में एक चाय वाले का रोल भी निभाया था। गीतकार इंदिवर, गुलशन बावरा, कमर जलालाबादी, संगीतकार कल्याण जी आनंद जी, निर्माता विनोद दोषी, निर्देशक मनमोहन देसाई। ये rajesh khanna का पहला डबल रोल था। इस फिल्म में वो विलेन भी थे। विनोद खन्ना पॉजिटिव रोल में थे। फिल्म जब प्लान हुई थी तो मनमोहन देसाई शशि कपूर को लेना चाहते थे, पर शशि कपूर ने कहा मैं mumtaz के साथ काम नहीं करूंगा। तब तक mumtaz पर बी ग्रेड स्टंट फिल्मों का ठप्पा था। बाद में ऐसा समय भी आया जब शशि कपूर ने खुद कहा कि mumtaz को मेरे साथ हीरोइन लो। rajesh khanna को इस फिल्म के लिए बेस्ट एक्टर फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। फिल्म बहुत एंटरटेनिंग है। कल्याण जी आनंद जी के सदाबहार म्यूजिक ने फिल्म को सुपरहिट बनाने में बहुत मदद की। फिल्म के गाने थे दिल को देखो चेहरा ना देखो, किशोर कुमार ने गाया। कर ले प्यार कर ले आंखें चार कर ले, आशा भोसले ने गाया। वो कह दो कह दो तुम जो कह दो, लता किशोर डुएट, यूं ही तुम मुझसे बात करती हो, रफ़ी लता डुएट। और फिल्म का सबसे पॉपुलर गाना मेरी प्यारी बहनिया बनेगी दुल्हनिया, फिल्म में दो बार है, किशोर दा ने गाया। फिल्म का बजट एक करोड़ बीस लाख के करीब, नेट कलेक्शन दो करोड़ पचहत्तर लाख, फिल्म सुपरहिट थी। पहले नंबर पर थी johny mera naam। इस फिल्म के बारे में चार एपिसोड्स बने हुए हैं, उनके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बजट डेढ़ करोड़ के आसपास, नेट कलेक्शन चार crore, film all time blockbuster है। टॉप की ट्वेंटी फिल्मों की बात करें तो स्टार म्यूजिक डायरेक्टर थे कल्याण जी आनंद जी। उनकी सात फिल्में थीं और इन फिल्मों की कहानी में, इन फिल्मों के म्यूजिक में बहुत वैरायटी थी। लक्ष्मी प्यारे की टॉप ट्वेंटी में छह फिल्में थीं, पर म्यूजिक लगभग एक जैसा ही था। गीतकारों में आनंद बख्शी की सात फिल्में थीं, हसरत जयपुरी की पांच। टॉप फीमेल स्टार परफॉर्मेंस के हिसाब से mumtaz थी, तीन फिल्मों का हिस्सा थीं। खिलौना में उनका काम बहुत ही खास था। Otherwise top rising female star थीं hema malini. उनकी तीन फिल्में हिट थीं, दो dharmendra के साथ और एक dev anand के साथ ब्लॉकबस्टर थी। मेन लीड एक्टर्स की बात करें तो dharmendra और rajesh khanna टॉप स्टार थे। दोनों की चार-चार फिल्में टॉप ट्वेंटी में थीं। rajesh khanna की दो फिल्में टॉप थ्री में थीं, सुपरहिट वर्डिक्ट के साथ। जाहिर है उनका स्टारडम बहुत ऊपर था। वैसे भी वो दौर rajesh khanna का ही था, पर dharmendra कंसिस्टेंट सफल हीरो थे।
जब लगने लगा था कि dev anand अब आउट हो चुके हैं, तभी johny mera naam ने उन्हें एक नई एनर्जी दी। ओवरऑल 1970 हैपनिंग था। rajesh khanna के हिट फिल्मों की लिस्ट आगे बढ़ रही थी, साथ ही इंडस्ट्री को एक ऐसी जोड़ी मिल रही थी जो उस दशक में टॉप की जोड़ी बनने वाली थी, dharmendra और हेमा। hema malini के रूप में एक फीमेल स्टार भी इंडस्ट्री में शुरुआत कर चुकी थी और अगले 10 साल तक टॉप पर रहने वाली थीं। इसके साथ ही 1970 की top 10 फिल्मों का ये एपिसोड यहीं पूरा होता है। एपिसोड लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए अगर अब तक नहीं किया है तो। Thank you so much.